हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था दोस्तों कि हम लोगों को मिलकर माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को इतना ट्वीट करना है, इतना ट्वीट करना है ताकि माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को हमारी जो पॉइंट चलो चलो ऐड हो रहा है उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। और भाई हम लोगों ने इतना ट्वीट किया भी होगा, अब मुझे तो क्या पता आप लोगों ने ट्वीट किया है या नहीं, आपको ही पता, लेकिन मैंने तो भाई अपने सारे अकाउंट से जितने भी सत्तर अकाउंट चला रहा हूँ उन सबसे कल मैंने ट्वीट कर दिया। इस वजह से मैंने इंस्टाग्राम पर भी कल किसी को रिप्लाई नहीं दे पा रहा था, क्योंकि भाई मैं सारे मतलब सारे जितने भी अकाउंट चलाता हूँ उन सबसे माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को ट्वीट कर दिया था कि भाई हमारे पॉइंट चलो ऐड होंगे तो हम माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड छोड़ देंगे। तो अभी तक तो मैं आपको बता दूं जितने भी हमने ट्वीट किया माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को, उनका रिस्पॉन्स माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड हमको नहीं दे रहा, मतलब उसका कोई भी रिप्लाई माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड नहीं दे रहा, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को पता है कि हम रिप्लाई में दे तो दे क्या, माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को बंद करने के लिए बोल दे तो फिर हमको ही नुकसान होगा, और ना उस प्रॉब्लम को सोल्व कर रहा और ना ही फिर उस प्रॉब्लम का कोई रिप्लाई दे रहा है। तो भाई देखो मैंने आपको बोला था, अब आप लोगों ने किया है ट्वीट या नहीं किया, लेकिन मैं आपको बता दूं पॉइंट मैं यहाँ पर पूरे ग्राइंड कर रहा हूँ, रोज ग्राइंड कर रहा हूँ, भले ही मेरे को समय ज़्यादा लग रहा हो। और मैंने आपको कल बताया भी था दोस्तों कि पॉइंट किस प्रकार आपको ग्राइंड करना है। आपको चार मतलब पाँच से आपको ब्राउजर डाउनलोड कर लेने हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से ब्राउजर आप यूज़ कर सकते हो। क्रोम ब्राउजर आप यूज़ कर सकते हो, फायरफॉक्स आप यूज़ कर सकते हो, विया ब्राउजर आप यूज़ कर सकते हो, और भी काफ़ी ब्राउजर्स हैं जिनका आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन आप थोड़ा ध्यान से पॉइंट ग्राइंड करना, लोकेशन को अपनी थोड़ा बंद रखना दोस्तों, ताकि हमारा जो आईपी एड्रेस है वो मतलब माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड ट्रेस ना कर सके। यदि एक बार माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड हमारे आईपी एड्रेस को ट्रेस कर लेगा तो फिर हर नए अपडेट के भीतर हमारे अकाउंटों को सस्पेंड करता रहेगा, या फिर मतलब एक साथ सारे अकाउंटों को भी सस्पेंड कर सकता है। तो आप पॉइंट ग्राइंड करते समय आप बहुत चीज़ें होती है जिनका ध्यान रखना पड़ता है, ताकि हमारे पॉइंट ग्राइंड कंप्लीट हो जाने के बाद हमारा रिडीम भी हो जाए। और दोस्तों मैं आपको एक, एक बात और बता दूं, जैसे मैंने इस अकाउंट के अंदर Vpn से पॉइंट ग्राइंड किया था तभी जाकर मेरा सात हज़ार छह सौ इक्कीस पॉइंट हुआ है दोस्तों। और Vpn से पॉइंट अब मेरे को इस अकाउंट में नहीं मिल पा रहा। वो इसलिए नहीं मिल पा रहा कि ये पुराना अकाउंट था, ये इंडियन सर्वर से बनाया हुआ था, तो मेरे को दो या तीन दिन तो Vpn से पॉइंट मिल चुका था, था मिल चुका था मतलब, लेकिन उसके बाद मेरे को पॉइंट नहीं मिल रहा, ऑप्स लुक लाइक वाली प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको और मेरे अन्य अकाउंट और है, जैसे चालीस अकाउंट तो ऐसे जिसके अंदर मैं Vpn से पॉइंट ले रहा हूँ, लेकिन वहाँ पर भी पॉइंट कम भी मिल रहा है थोड़ा, मतलब पहले वहाँ पर दस पॉइंट मिलते थे, वहाँ पर दो पॉइंट मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर जितने पॉइंट मिलते हैं उससे तीन गुना पॉइंट वहाँ पर मिलता है। सर्चिंग का पॉइंट भी उतना ही मिलता है, लेकिन थोड़ा सा मतलब वहाँ पर पूरा सर्च होता है हमारा, डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ मतलब पूरा सर्च होता है, लेकिन थोड़ा स्लो सर्च होता है, इसी की तरह सर्च होता है। लेकिन यहाँ पर तो क्या होता है कि या तो नौ पॉइंट पर रुक जाएगा, या, या बारह पॉइंट पर रुक जाएगा, या फिर चौबीस पॉइंट पर रुक जाएगा, और वहाँ पर हमारा पॉइंट रुकता नहीं है दोस्तों। वहाँ पर मतलब कंटिन्यू सर्च करते रहो और हमारा पॉइंट ऐड होता जाएगा, थोड़ा स्लो ऐड होगा। लेकिन आपको मैंने एक ऐप बताया था स्टार ऐप के बारे में, जिसका लिंक मैंने टेलीग्राम पर भी डाला था कि उस ऐप को डाउनलोड कर लो, वहाँ पर आपको welcome bonus भी मिलता रहेगा, मतलब आपको ज़्यादा पॉइंट मिलेगा Vpn से। तो आप Vpn वाले अकाउंट भी बनाना ना भूलें। और दोस्तों यहाँ पर मतलब माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड का इतने इतने घटिया अपडेट आ रहे हैं जिसकी वजह से लोगों का रिडीम भी नहीं हो पा रहा। और भाई मैं फ़ोन नंबर ऐड वाले प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहाँ पर बताने वाला हूँ आपको।
भाई जिस भी भाई का माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड के अंदर फ़ोन नंबर ऐड नहीं हो रहा, तो भाई देखो आपको कोई अलग से सेटिंग नहीं दी जाती वहाँ पर कि आप वहाँ पर जाकर फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हो। लेकिन मैं आपको इतना ज़रूर बता दूँ कि माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को ट्वीट करो आप, आपको माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को ट्वीट करना ही पड़ेगा, तभी जाकर आपका रिडीम होगा। या फिर आप उस अकाउंट को मतलब पाँच दस दिन के लिए उसको लॉगिन ही मत करो। फिर जब आप जब आप पाँच से दस दिन बाद उसको अकाउंट को लॉगिन करोगे तब आपके पास वहाँ पर फ़ोन नंबर मांगेगा उस अकाउंट को खोलने के लिए, तब आप फ़ोन नंबर डाल सकते हो। तो आप ये ट्रिक भी अपना सकते हो, क्या पता काम कर सकते हो दोस्तों। वैसे तो मैंने देखो ट्राई किया नहीं, मेरा फ़ोन नंबर तो इजीली ऐड हो रहा है। और मैं आपको बता दूं, आपको यहाँ पर एक बात मैंने कल भी बोली थी कि हर बंदे को ये प्रॉब्लम नहीं आ रही पॉइंट स्लो ऐड वाली। अभी भी कुछ कुछ लोग ऐसे बचे हुए हैं जिसके पॉइंट फास्ट ग्राइंड हो रहे हैं, फास्ट वैसे नहीं ग्राइंड हो रहे जैसे हम मतलब स्पीड से ग्राइंड करते वैसे ग्राइंड नहीं हो रहे, लेकिन उसका पॉइंट रुक नहीं रहा। जैसे नौ पर हमारा रुक जाता तो उसका पॉइंट रुक नहीं रहा, कंटिन्यू पॉइंट ग्राइंड हो रहा है। और मैं आपको बता दूँ मैंने कल सारे पॉइंट इसी प्रकार ग्राइंड किए थे, अलग अलग सर्वर का मतलब अलग अलग ब्राउजर का यूज करके। क्रोम ब्राउजर के अंदर मैंने दो अकाउंट खोल रखे थे, फिर मैंने फायरफॉक्स के अंदर दो अकाउंट खोल रखे थे। इसी प्रकार अलग अलग अकाउंट खोल कर मैंने पॉइंट ग्राइंड किया था। और देख सकते हो मैं सुबह से पॉइंट ग्राइंड कर रहा हूँ, अभी तक तो मेरा इक्कीस पॉइंट ग्राइंड हुआ है, यानी पंद्रह मिनट में हम तीन बार या चार बार ही सर्च करते हैं। तो मैं आपको कुछ भी सर्च करके दिखा देता हूँ। 21 पॉइंट हमारा दिखाई दे रहा है एंड में, यानी सात हज़ार छः सौ इक्कीस। तो मेरा यहाँ पर पॉइंट ऐड हो रहा है फिलहाल तो, लेकिन ये ज़्यादा ऐड नहीं होगा, चार बार ऐड हो जाएगा, मतलब चार तीन बारह पॉइंट हमारा ऐड हो जाएगा और उसके बाद हमारा पॉइंट ऐड नहीं होगा। तो दो बार मैंने सर्च कर लिया, तो मैं फिर से सर्च यहाँ पर कर लेता हूँ। लेकिन भाई आपको बता दूँ टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा इससे। तो आप मतलब मैं बता दूँ आपको कि आप मतलब ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आप ब्राउज़र यूज करो, आपके जितने अकाउंट हैं उतने ब्राउज़र यूज करो। अब कई लोग बोले कि भाई हमारे पचास अकाउंट है, तो भाई देखो पचास ब्राउज़र तो आप यूज़ मत करना। और वैसे ब्राउज़र तो काफ़ी है, लेकिन आप इतने भी यूज़ मत करना। जो मतलब ट्रेंडिंग ब्राउज़र होते हैं जैसे क्रोम रहा, फायरफॉक्स रहा, और भी ब्राउज़र है जिनका आप यूज़ कर सकते हो। और मतलब आपको दस ब्राउज़र तक आप यूज़ कर सकते हो, एक ब्राउज़र के अंदर दो अकाउंट आप खोल सकते हो। तो मतलब आपके जैसा ही एक पॉइंट ग्राइंड हो जाए, मतलब दस ब्राउज़र का भी यूज़ करते हो तो आप बीस बीस अकाउंट के अंदर पॉइंट आप ग्राइंड कर सकते हो। फिर उसके बाद दूसरे अकाउंट को आप लॉगिन कर लिया करो। और भाई काफ़ी लोगों को डाउट हो रहा है कि क्या माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड बंद होगा। तो भाई देखो मैं आपको बता दूं, जब भी माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड मतलब जब भी कोई कंपनी हो, चाहे कोई वेबसाइट हो, चाहे कोई ऐप हो, जब भी वो बंद होता है तो पहले अपने कुछ ना कुछ नियमों को मतलब तोड़ता है, पहले वो एंड में जाकर तोड़ता ही है नियमों को, और मतलब अपनी जो अर्निंग्स होती है, जो अर्निंग हमको देता है उसको डाउन कर देता है धीरे धीरे धीरे, और वो एंड में जाकर मतलब उसको जीरो कर देता है। तब हम सब लोग वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को छोड़ देंगे, तब फिर वो जाकर अपनी कंपनी को बंद कर देते हैं दोस्तों। मतलब तभी जाकर आप उस वो अपनी कंपनी को बंद कर देते हैं और माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड इसी प्रकार बंद होगा, क्योंकि हमारा दो हज़ार तेईस का एंड होने वाला है। आज आप देख सकते हो चौदह दिसंबर दो हज़ार तेईस, मात्र यहाँ पर हमारे पास मतलब देख सकते हो आप सोलह दिन या बीस दिन के समथिंग यहाँ पर सोलह सत्रह दिन ही बच रहा है दोस्तों। तो ये जल्दी से मतलब दो हज़ार आपको करना क्या है, दो हज़ार चौबीस से पहले पहले आप रिडीम कर लो सभी अकाउंटों के अंदर। जिस भी अकाउंट के अंदर चार पाँच हज़ार पॉइंट है, आप Vpn से पॉइंट लेने की कोशिश करो उसके अंदर, यदि मिल जाता है तो सही है, और नहीं मिलता है तो भाई इंडियन सर्वर से आपको लेना ही है, क्या पता नहीं हो, बैन ना हो क्या पता, लेकिन आपको पॉइंट ग्राइंड करना है। हाँ, जिसके अंदर पाँच सात सौ पॉइंट है उसको फिलहाल छोड़ दो, उसके अंदर पॉइंट ग्राइंड करने से कोई भी फायदा नहीं होने वाला है दोस्तों।
और दोस्तों मैं आपको बता दूं माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड के अंदर क्या हो रहा है कि अभी तक तो कोई अपडेट भी नहीं आया। काफ़ी समय पहले माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड का अपडेट आया था जहां पर मतलब माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड की गुड न्यूज़ भी मिलती थी, बैड न्यूज़ भी मिलती थी। लेकिन अभी के टाइम पर क्या हो रहा है, माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड कोई अपडेट देना ही नहीं चाह रहा। बल्कि पहले हम जब माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को हमारी प्रॉब्लम के बारे में पूछते थे तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर वो रिजोल्यूशन दे देते थे कि आपकी प्रॉब्लम सही होगी या नहीं होगी या फिर कब सही होगी, ये सब कुछ वो बता देते थे। लेकिन अभी के टाइम पर क्या हो रहा है, मेरे को तो लगता है भाई ये मतलब बंद भी हो सकता है, क्योंकि भाई जिस हिसाब से वो रिप्लाई ही नहीं दे रहे तो इस हिसाब से तो बंद होना भी चाहिए और हो भी सकता है दोस्तों। और भाई यदि आपको Account Temporary Restricted वाली प्रॉब्लम है, हर बंदे को मेरे को लगता है हर बंदे को होगी जिसको अकाउंट बनाना नहीं आता, जो नए नए अकाउंट रोज़ क्रिएट करता रहता है, अनाप शनाप यहाँ पर जल्दी जल्दी अकाउंट बनाता रहता है, उसके अंदर पॉइंट ग्राइंड करता रहता है, और जब रिडीम का टाइम आता है तब उसको पता चलता है कि भाई हमारी मेहनत तो अब बर्बाद हुई है, हम पहले ध्यान से यदि काम कर लेते तो हमको आज यह प्रॉब्लम नहीं आती। अब वो सोचते कि ये Account Temporary Restricted वाली प्रॉब्लम ऐसे ही सोल्व नहीं हो जाएगी मतलब। तो आप लोगों को करना क्या है, आपको अकाउंट बनाते समय बहुत सी ध्यान रखना है। और वैसे तो अब अभी के टाइम पर अकाउंट बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि भाई ये जो हमारे अकाउंट पहले के पड़े हो इनके अंदर ही पॉइंट ग्राइंड नहीं किया जा रहा, तो नए अकाउंट बनाकर क्या करेंगे उनका, नए अकाउंट बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन अब आपको वो प्रॉब्लम आएगी दोस्तों Account Temporary Restricted वाली, यदि आपने अकाउंट के अंदर थोड़ी सी भी गलती की है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड ने खुद बताया है कि आप अपनी गलत जानकारी प्रदान करते हो मतलब आप अकाउंट बनाते समय, तभी जाकर ये प्रॉब्लम्स माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड आपको देता है दोस्तों। अब गलत जानकारी आप सोचते हो कि हमने तो कोई गलत जानकारी नहीं डाली। अब मैं आपको बता दूं, ईमेल के अंदर जो आपने first name and last name डाला था वही माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड के अंदर डालना पड़ता है। ईमेल के अंदर जो आपने डेट ऑफ बर्थ डाली थी वही माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड के अंदर डालनी पड़ती है। और भी कोई नियम है जो आपको मतलब सही से अकाउंट बनाने का सही तरीका होता है, वो तरीका यदि आपने फॉलो नहीं किया है तो फिर आगे जाकर आपका रिडीम नहीं होगा। कब नहीं होगा? जब आपके टोटल 8150 पॉइंट कंप्लीट आप कर लोगे, 50 दिन का कंटिन्यू मेहनत करके, 50 दिन रेगुलर मेहनत कर, करके आप 8150 पॉइंट कंप्लीट कर लेंगे, तब जाकर बोलेगा कि अब आपका रिडीम नहीं होगा, आपकी मेहनत बर्बाद हो चुकी है दोस्तों। और दोस्तों आपको मैं एक प्रॉब्लम दिखाने वाला हूँ, वो प्रॉब्लम यदि आपको आ रही है तो वो प्रॉब्लम आपकी मैं सोल्व कर दूंगा, आप मुझे मैसेज कर देना। अब आप में से काफ़ी लोग बोलोगे कि भाई आप रिप्लाई तो नहीं देते इंस्टाग्राम पर, तो देखो भाई देखो मैं कल तो माइक्रोसॉफ्ट कल मतलब 2-3 दिन हो गया मेरे को लगातार माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को ट्वीट किया जा रहा हूँ भाई, आप लोग तो ट्वीट करते नहीं, मतलब आपको भी ट्वीट करना चाहिए भाई, हर अकाउंट से माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है वो शेयर करनी चाहिए, फीडबैक देना चाहिए कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व करो, नहीं तो हम माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड छोड़ रहे हैं। अब आप लोग तो नहीं करते, लेकिन मेरे को तो भाई करना पड़ता है, 70 अकाउंट चलाता हूँ, आप लोगों से ज़्यादा लॉस मेरे को हुआ है। जो 70 अकाउंट 50-60 अकाउंट चलाते हैं उनको ज़्यादा लॉस हुआ है, और जो 1 2 3 4 5 अकाउंट चलाते हैं उनको तो फिर भी लॉस नहीं हुआ है दोस्तों। 50 रुपया क्या मायने रखता है। दोस्तों ये एक जो प्रॉब्लम है जो कई कई लोगों को आ रही है, हर बंदे को नहीं आ रही। जब वो रिडीम करता है तब उसका यहाँ पर कंफर्म रिवार्ड वाला ऑप्शन चालू नहीं होता। मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा सा ऊपर करके, तो कंफर्म रिवार्ड वाला ऑप्शन उसका ब्लर रहता है, मतलब यहाँ पर शो ही नहीं करता, इस पर हम क्लिक ही नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास ये फ्लोरिंग वाला ऑप्शन आ जाता है। अब इसको सोल्व कैसे करना है, ये आपको दूसरी डिवाइस के अंदर रिडीम करना है। यदि फिर भी आपसे नहीं होता है तो आप इस अकाउंट को मुझे इंस्टाग्राम पर शेयर करें और उसके नीचे आपको यह भी लिखना है कि हमको ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम का नाम लिखना पड़ेगा। स्क्रीनशॉट पहले भेजो आप इसका, जैसे ये मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है, ये भेजो और बोलो भाई ये प्रॉब्लम है मेरे इस अकाउंट के अंदर, आप सोलो करो, तभी जाकर मैं आपकी आईडी को लॉगिन करूंगा, वरना ऐसे लॉगिन नहीं करूंगा, क्योंकि ऐसे मैं गलती से लॉगिन करूंगा तो भाई फिर आपके अकाउंटों का आईपी एड्रेस गलत हो जाएगा और फिर आपका रिडीम में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसका पहले स्क्रीनशॉट भेजना और फिर उसके बाद अपनी जीमेल और पासवर्ड आप भेज सकते हो, जब भी आप फ्री हो तब भेज सकते हो। और दोस्तों मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि Account Temporary Restricted वाली प्रॉब्लम कभी भी सोल्व नहीं होगी। भाई मैंने परसों या पहले रोज आपको दिखाया भी था कि एक बंदे की प्रॉब्लम सोल्व हो रही है कंटिन्यू, आप उनसे बात कर सकते हो कि किस प्रकार वो प्रॉब्लम सोल्व होगी। प्रॉब्लम सोल्व इसी प्रकार होती है भाई। देखो रेगुलर माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को कॉन्टैक्ट करते रहो, मतलब उनको फीडबैक देते रहो कि हमको ये प्रॉब्लम है, इसका क्या सॉल्यूशन, हमको सॉल्यूशन बताओ आप, और कुछ नहीं, हमको कुछ नहीं चाहिए, सॉल्यूशन चाहिए इसका। मतलब वो डेली मतलब माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड को ट्वीट करता था, अपने अकाउंट को उसने थोड़ा एडिट एडिट करके उसने नेम वेम भी सही कर लिया। तो आपको भी यहाँ पर नेम वेम सही करना है, तब जाकर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो भाई वीडियो को एक प्यारा सा लाइक, और भाई चैनल पे नहीं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आगे मैं आपको बताऊंगा, आप मुझे कमेंट कर देना कि भाई नेम कैसे एडिट करें, जीमेल अकाउंट कैसे एडिट करें, वो भी आपको बताऊंगा, लेकिन आप कमेंट करोगे तब। तो भाई मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।